मनिपूर में चल रहे टकराओं के वीच और राज्य का 19 जुलाई को एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें दो महलाओं को निर्वस्ट करके परेड कराई जा रही है जिसे लेकर विपक्षिदलों ने सरकार पर सवाव खड़े कर दिये मनिपूर में अशांती के 81 दिन पूरे हो चुके है लेकिन मोदी सरकार हालात पर खाबू पाने में नाकाम साबित हुई है इसे भीष कॉंग्रिस ने एक बार फिर मोदी सरकार पर हमला बोला है मनिपुर में चार मई को दो महिलाओं के साथ जो हुआ उसे भुनाना बहुत मुश्किल है मनिपुर की घटना देश के इतिहाश में काले अध्याई के तौर पर देखी जा रही है हलाकि चार मई की घटना की बात उनने जुलाई को सब के सामने तब आई जब एक वीडियो सोशल मीडिया परतेजी से वारल हो गया इस वीडियो में दो महिलाओ को निरवस्तर करा कर परेड कराया जा रहा था इस वीडियो के सामने आने के बाद कॉंगरेस ने मोधी सरकार को चौतरफा घेर लिया कॉंग्रिस सरकार से जवाब चाहती है कि आखिर क्या वज़य है कि इतने दिनों तक पिया मोदी का ध्यान मणिपूर की ओर नहीं गया प्रदेश जलता रहा और मोदी मणिपूर के खालात पर मौन धारण करके देश विदेश खुमते रहे इसी कड़ी में एक बार फिर कॉंग्रिस ने अपने ओफिशल टुटर हैंडल पर 57 सेकंड का एक वीडियो शेयर करके मोदी पर जोरदार हमला बोला है वीडियो का कैप्शन दिया गया है मणिपूर जलता रहा मोदी घुमते रहे 57 सेकंड के वीडियो में मोदी को लेकर निशाना साधा गया है वीडियो में लिखा गया है मणिपूर में हिंसा शुरू हुई तब मोदी जी करनाटक चुना में व्यस्त थे फिर अमेरिका चले गए एजिप्ट गए चुना प्रचार करने के लिए मधिप्रदेश गए फ्रांस गए दुबाई गए अकेले डर लगा तो 38 पाटियों का गठबंदन करने चले गए लेकिन मणिपूर नहीं गए मणिपूर की हालात बिगरते रहे मणिपूर जलता रहा लोग मरते रहे पिये मोदी सब कुछ जानते वे भी चुप चाप रहे डीवी लाइफ की रिपोर्ट